Hi guys, welcome to right academy classes. मैं हूं रमेश कुमार और आज आप सभी को जैसे पता है कि समूह टू उपसमूह के तहत इतने ये सहायक जनसंपर्क अधिकारी, <clears throat> नगर निरीक्षक, सहायक राजस्व अधीक्षक, इनके साथ साथ आपने देखा कि patwari कार्यपालिक पद हेतु जो नोटिफिकेशन जारी हो गया है। ओके, इसमें आवेदन भरने की तिथि है 5 जनवरी 2023, अंतिम तिथि है 19 जनवरी 2023। ओके, इसमें आपने इसके तहत देखिए अलग अलग सभी के लिए जो नोटिफिकेशन है इसमें आप खुद देख ही पा रहे हैं। हम लोग सीधे देखते हैं patwari वाला जो 93 पेज पे है, इसमें योग्यता और सभी कुछ है। ये patwari चयन हेतु चयन संबंधी नियम और निर्देश, इसमें सबसे इम्पोर्टेंट है देखिए कि इसमें जो आपका patwari के लिए चयन के निर्देश लागू होंगे। इसमें शुरुआत पेज में तो परिभाषा है। सेकंड में देखिए सभी को डाउट है कि इसमें योग्यताएं क्या होने वाली हैं। तो सबसे पहले इसमें एक जो योग्यता है, मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से केवल स्नातक, इसका अर्थ है आप ग्रेजुएट होना जरूरी है, ग्रेजुएशन ही कंप्लीट। ओके, दूसरी चीज़ इसमें सीपीसीटी मांगा जरूरी है, लेकिन आप जब चयनित हो जाएंगे उसके चयनित होने के पश्चात 3 वर्ष के अंदर उत्तीर्ण होना आवश्यक है। इसका अर्थ है सीपीसीटी बिल्कुल शुरुआत से कंपलसरी नहीं है, आप 3 में साल के अंदर इसे क्वालिफाइड कर सकते हैं patwari बनने के बाद। ओके, तो बिल्कुल ही डाउट ये रखिए, केवल आपका ग्रेजुएशन होना ज़रूरी है, सीपीसीटी आप बाद में कर सकते हैं। ओके, सेकेंड इसमें देखें तो इसमें चूँकि patwari जो है आपका कौन सा है, जिला वर्गीय परीक्षा है, यानी जिला स्तरीय संवर्ग पद है, तो इसमें आपको आरक्षण जो होगा जिले वाइज होगा। ये ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आप केवल एक ज़िले में ही एग्ज़ाम दे सकते हैं, आपको प्रेफरेंस देनी होगी ज़िलों की। ओके, देखिए इसमें साफ लिखा हुआ है जैसे यहाँ पे, हाँ अगर पहले अगर ये देखें कि इसमें उम्मीदवार कितनी एज क्या है, तो एज आपको ठीक है कितनी है जो सीधी भर्ती है, ओके, खुली प्रतियोगिता के लिए 18 से 40 वर्ष, और साथ ही जो ये आरक्षित वर्ग हैं S T, S C, O B C और शासकीय पद, इनमें 18 से 45 वर्ष छूट है, आयु है। अब यदि देखें कि क्या इसके अलावा भी छूट है, हाँ 18 से ये हो जाती है ठीक है 43 इयर्स सीधी भर्ती वाली, क्योंकि कोविड नाइन्टीन की वजह से, ओके देखिए ये लिखा है कोविड नाइन्टीन की वजह से 3 वर्ष हैं नियमित आयोजित नहीं करेंगे 3 वर्ष, इसलिए इनको क्या दिए गए हैं 3 वर्ष आयु आयु सीमा में 3 वर्षों की छूट दी गई है। ओके, तो सेम अगर इनके आरक्षण वाले की देखें तो कितनी हो गई, 18 से 48 वर्ष हो गया, कितना हो गया 18 से 48 वर्ष हो गया।
ओके गाइस, इसमें जो कुल पद हैं आपके, अगर पदों को देखें, ओके, तो देखिए कुल पद जो है आपके patwari के कितने हैं, 2736 पद हैं। ओके, जो सीधी भर्ती के हैं, किसमें, सीधी भर्ती में कितने हैं, 2736 पद हैं। अलग अलग कैटेगरी वाइज देखिए, यूआर के कितने ओपन चार सौ सतासी, इसमें से टोटल जो है 975 है, महिला ओपन इस तरह से। और इस तरह से ईडब्ल्यूएस के देखिए 223 है। जिनके पास ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट है उनको बहुत ही फ़ायदा है, इसको ज़रूर आप अप्लाई करें। एससी के दो सौ सैंतीस हैं, एसटी के देखिए 536 हैं, ओके, पाँच सौ छियासी सॉरी, और ओबीसी के देखिए कितने हैं, 615 पद हैं। टोटल 2736 सीधी भर्ती के लिए हैं, फिर बाकी आरक्षित हैं। ओके, इस तरह से चूँकि आप देख रहे हैं कि ये कैसी है, जिले वाइज भर्ती है, ओके, यानी कि ज़िले में अलग अलग वैकेंसी, तो आप अपने ज़िले को पहली प्रेफरेंस देते हुए उसे अप्लाई करें। जैसे मैं कटनी ज़िले से हूँ तो कटनी ज़िले में यदि देखा जाए तो कितनी भर्तियाँ देखते हैं हम लोग, पन्ना ज़िले में देखिए जैसे कितने हैं, इक्यावन पद हैं। ओके, कटनी में देखिए, कटनी जैसे कटनी में कितने हैं, कुल चौंतीस पद हैं। जिले वाइज अलग अलग आरक्षण होगा। यूआर अनरिजर्व के लिए बारह पद हैं। ओके, ईडब्ल्यूएस में तीन है, तो टोटल कितने हो गए जनरल के लिए, यानी ओके यूआर के, यानी ये वाले यूआर अनरक्षित। ओके, एससी देखिए दो, एसटी कितने हैं ग्यारह, एसटी में ज़्यादा पद हैं। ओबीसी में कितने हैं छः, ओके, जिसमें से तीन ओपन है, दो महिलाओं के लिए। इसी तरह आप जबलपुर में देखें पच्चीस पद हैं। आप किसी भी ज़िले से हो दूसरे ज़िले के लिए भी कर सकते हैं, ज़िले की केवल प्रेफरेंस देनी है, ये नहीं कि आप उसी ज़िले भर में सेलेक्टिव होंगे। ओके, तो आप अभी से इसकी तैयारी में लग जाइए। हम लोग मैं इसमें तीन सेंटर मेरे कोचिंग सेंटर के हैं राइट ACADEMY के। ओके, एक आपका कहाँ पे चरगमा, दूसरा कौन सा है बहोरीबंद, ओके, और तीसरा कौन सा है आपका कौड़िया। ओके, इन तीनों सेंटरों पे आपको इसकी कोचिंग मिलेगी। Okay, thank you.